RUHS MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए RUHS MK channel को और पाए राजस्थान नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी के लेटेस्ट अपडेट। सो गाइज, आज का हमारा जो टॉपिक है गतिमान आवेश और चुंबक तत्व, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर और बहुत ही हेल्पफुल है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है आपके RUHS entrance exam में, चाहे आपका बी एस नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम हो, पैरामेडिकल का हो, फार्मेसी का हो, क्वेश्चन बनता ही बनता है यहाँ से। सो यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें आपको याद रखनी है। और हाँ गाइज, मेहनत कितनी भी करवा लो हमसे, हम तैयार है आपके लिए। अच्छे अच्छे नोट्स हम आप अवेलेबल करवा रहे हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी आपको अवेलेबल करवा दिए, एम सी क्यूज भी आपको अवेलेबल करवा दिए। अगर आपको इसके अलावा भी और भी बहुत कुछ चाहिए ना तो बता देना, जितनी भी मेहनत हो सके हमसे करवा लेना, but RUHS entrance exam में स्कोर अच्छा गेन करना है आपको। देखो ठीक है, टॉप टेन या फिर टॉप हंड्रेड या फिर कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज आपका पाना लक्ष्य है, राइट। जितनी भी मेहनत हो हमसे करवा लो, जो भी आपको चाहिए हम तैयार है, ठीक है। बट आप साथ में कितनी मेहनत कर रहे हो ये भी इम्पोर्टेंट है हमसे ज़्यादा, ठीक है। तो ये आज का टॉपिक अध्याय फोर। और बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर इंग्लिश में चाहिए, तो इंग्लिश में भी तो हम अवेलेबल करवा रहे हैं, इंग्लिश में भी है ये सारी चीज़ें। जब आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करते हो तो इसका PDF इंग्लिश में भी है, ठीक है ना। तो पहले इसको देख लेते हैं कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, उसके बाद इसका, अ, PDF LINK आप डाउनलोड कर लेना, ओके। जैसे कि ऑस्टेड का प्रयोग, ये तो उसने, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था कि किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होने की घटना को विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं, राइट। बायोसावर्ट का नियम मोस्ट इंपॉर्टेंट। बायोसावर्ट के नियम के अनुसार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता चालक में प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होती है, राइट। ये आपको याद रखना है, गांठ बांध लो। धारा अवयव की लंबाई के अनुक्रमानुपाती होती है, याद रख लेना। साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होती है, जहाँ थीटा धारा अवयव और उसको बिंदु पी से मिलाने वाली रेखा के बीच का कोण है, राइट। तो ये थोड़ी बेसिक नॉलेज आपको रखनी है। बायोसावर्ट का नियम, धारा अवयव से बिंदु पी की दूरी आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो इतनी सारी नॉलेज आपके लिए दी हुई है, तो ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। इन स्टेप को आप छोड़ सकते हो, बट इसके जो लास्ट में मैंने आपको ब्रैकेट और उससे पहले वाली स्टेप ज़रूर आपको याद रखनी है, इससे और इससे पहले वाली, क्योंकि एग्जामिनर कभी इससे पहले वाली के कुछ आपको न्यूमेरिकल में दे दिया जाता है और अब बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये गलती आपको नहीं करनी है, राइट, है ना। जो आपका ब्रैकेट होता है ना उससे पहले वाला भी याद रख लेना, ओके। उसके बाद आ जाता है आपका सीधे लंबे धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र। इसका फॉर्मूला आपको याद रखना है क्योंकि न्यूमेरिकल बहुत सी बार आ जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपके फॉर्मूले काम आते हैं और कोई भी चीज़ आपके काम में नहीं आती। इन स्टेप्स को आप छोड़ सकते हो, बट जो लास्ट में ब्रैकेट में इनका परिणाम निकल के आएगा ये तो आपको याद ही रखना है।
और यही आपके न्यूमेरिकल में काम में आता है। इससे जो स्टेप है पीछे वाली, इसको भी थोड़ा सा देख लेना, अगर याद रखना चाहो तो कर सकते हो तो इम्पोर्टेंट है। कितनी भी मेहनत हमसे करवा लो, हम करने के लिए तैयार है। अगर आपको पुराने पेपर चाहिए तो वो भी हम देने के लिए तैयार है, बट आपके कमेंट आएँगे, आपकी डिमांड आएगी तभी तो देंगे ना। जो भी आपको कुछ चाहिए RUHS Entrance Exam से लेकर हम सब अवेलेबल करवाएँगे, बट आपकी डिमांड होनी चाहिए। कुछ स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर आ, हमारे जो RUHS Entrance Exam है यहाँ पर क्या जनरल नॉलेज यानी कि जीके और इंग्लिश से क्वेश्चन आएँगे क्या? नहीं आएँगे, ठीक है। ओनली फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से क्वेश्चन आएँगे। ये देख लो, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका धारावाही वर्ताकार लूप के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा। सो ये तो इनको प्रूव करने के लिए दिया हुआ है, बट इसका आपको जो याद रखना है वो ये चीज़ याद रखनी है। ये देखो गाइज, आप चाहो तो एक अलग से नोट्स बना सकते हो इन सभी के और उसमें इनको लिख सकते हो, ताकि आप जब एग्ज़ाम देने जाओ ना, इन सबको लिख के यानी कि याद करके चले जाओ। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है एम्पियर का परिपथीय नियम। इसके अनुसार निर्वात में किसी बंद वक्र के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन उस वक्र द्वारा गिरी हुई धारा का ज़ीरो गुना होता है, जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है। न्यूमेरिकल जहाँ पर आएँगे वहाँ पर ये फॉर्मूले आपके काम आएँगे। एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुप्रयोग। थ्योरी है, थ्योरी आप खुद पढ़ सकते हो, बट ये जो ब्रैकेट में लिखी हुई है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपके RUHS Entrance Exam में रामबाण समान काम करेंगे। देखो सीधी सी बात है, ये ब्रैकेट, ठीक है ना। और इससे एक स्टेप पहले कभी कभार आपको कंफ्यूज करने के लिए दे दिया जाता है, ठीक है। और रही बात, ये देखिए लंबी धारावाही प्रणाली के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ये पूरा का पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है गाइस। ये किस प्रकार से होगा, और ये होगा चुंबकीय क्षेत्र उसका प्रणाली के कारण। Most important, very very most, जितनी बार भी वेरी लगा सको लगा दो, इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत सौ को पता नहीं होता ये कि कितना चुंबकीय क्षेत्र होता है, न्यू जीरो एन आई। यानी कि बहुत सी बार क्या होता है कि निर्भर किन किन पर करता है, तो जिनको ये फॉर्मूला पता है ना, तो वो तो बता देगा कि किन किन चीज़ पर निर्भर करता है प्रणालिका का चुंबकीय क्षेत्र, क्योंकि फॉर्मूले में सारी चीज़ दी हुई है, जो जो उसमें आगे उस ऊपर डिपेंड करेगा। धारावाही टोरॉइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ये आपका टोरॉइड है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और बड़ी मेहनत से आपके लिए नोट्स बनाए, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप टॉप टेन टॉप हंड्रेड में जगह बनाओ।
सो गाइज ये जो टोरॉइड है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है पता है कि किसको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर पता नहीं है तो सिंपल सी बात है, ये जो आप देख रहे हो ना यही होता है, ठीक, टोरॉइड के कारण। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका लोरेंज बल। जैसा कि हमने बताया था कि पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता है बनता है यहाँ से। चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर कार्य करने वाला बल चुंबकीय लोरेंज बल कितना होता है? चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर कार्य करने वाला बल का परिणाम आवेश के परिणाम के अनुक्रमानुपाती होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होता है, आवेश के वेग के अनुक्रमानुपाती होता है और साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होता है, राइट। तो ये बेसिक चीज़ है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, F is equal to Q V B sine theta. कोई दिक्कत? नो दिक्कत। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके बोल देना। सारा नोट्स मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ये देखिए, और अच्छी राइटिंग में जितना साफ सुथरा हो सके आपके लिए प्रोवाइड करवा रहे हैं, ताकि हमारे स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत ना होनी। देखो हमारे प्रिय विद्यार्थी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि नोट्स सभी के पास नहीं होते। कुछ स्टूडेंट किसी कारण रह जाते हैं, कोई तबीयत खराब हो गई, ठीक है ना, तो मिस हो जाते, बहुत सी बार लिख नहीं पाते। तो अगर आप चाहो तो इसका अपने किसी फ्रेंड्स के लिए या अपने ब्रदर्स के लिए इनका प्रिंट आउट निकाल के आप उनको दे सकते हो, ठीक है। धारा मापी के सुरक्षता के लिए यहाँ पर दिए हुए, जैसे कि कुंडली में फेरों की संख्या अधिक होना चाहिए, कुंडली का क्षेत्रफल अधिक होना चाहिए, चुंबकीय क्षेत्र का मान अधिक होना चाहिए, स्प्रिंग की अटन कम होनी चाहिए। ये बेसिक नॉलेज है गाइस, जो कि आपको पता होना चाहिए। Okay, next, so guys next है आपका साइक्लो इलेक्ट्रॉन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइक्लो इलेक्ट्रॉन एक ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से आवेशित कणों जैसे कि प्रोटॉन, अल्फा कण, सॉरी आयनों के लिए उच्च त्वरित किया जाता है, अल्फा कण, बीटा कण, ठीक है। सिद्धांत, जब किसी धनावेशित कण को प्रबल चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत उच्च आवृत्ति के विद्युत क्षेत्र में बार बार गति कराई जाती है तो वह त्वरित हो जाता है और अत्यधिक ऊर्जा प्राप्त कर लेता है, राइट। नेक्स्ट देखिए गाइस, कितना टॉप, कितना क्लीन डायग्राम आपके लिए अवेलेबल करवा रखा है। हमने तो बोल रखा है कि जितनी मेहनत हो सके हमसे करवा लो, बट रिजल्ट आपका अच्छा चाहिए हमको, ठीक है ना, ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सके। और इसका थोड़ा सा ध्यान रखना ब्रैकेट का। साइक्लो इलेक्ट्रॉनिक आवृत्ति कितनी होती है सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। बहुत सी बार यहाँ से क्वेश्चन भी बना हुआ है आवृत्ति से। एक पेज में आ जाएंगे सारे आपके जो इस चैप्टर का जितने भी न्यूमेरिकल जो यहाँ पर फॉर्मूले दिए हुए एक पेज में हो जाएगा, ताकि जब आपका एग्जाम से एक दिन पहले आप ईजिली सभी को पढ़ सको। इलेक्ट्रॉनिक की सीमाएं थोड़ी तो आप याद रखनी होगी, ठीक है, कौन कौन सी सीमाएं हैं उनकी।
ये आप छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो आपके आएँगे वही हम आपको बता रहे हैं कि कौन कौन सी आपकी चीज़ों। धारा मापी का एमीटर में रूपांतरण, ये काफ़ी बार पूछा गया है। और धारा मापी को वोल्ट मीटर में रूपांतरण, नेक्स्ट। अब रही बात मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए गाइज हमने बताया था आपके लिए कि जेके लोन जॉब, ये जो चैनल है इसको फॉलो कर लो आप। इंग्लिश और हिंदी मीडियम में आपको क्या मिलेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। और एक दूसरा चैनल है जी के एम सी क्यू एम के, इसको भी फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर भी आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पर मिल जाएँगे। और रही बात PDF LINK की, तो फेसबुक पर आपको PDF LINK मिल जाएगा, फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर। लिंक नीचे दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में जाके फॉलो कर लो। इंग्लिश और हिंदी मीडियम सब में मिलेगा आपको, सब कुछ मिलेगा आपको। सो जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख लो, सब कुछ लिंक दिया हुआ है सभी के।